आई ये बच्चों अब चुरू करते हैं यह पाल दिसी कमपनी ने रेप्रिजेटर बनाया और उसकी प्रसद्धी के लिए विदेशी विग्ल्यापन अपनाया भारत में प्रतियोगिता का जुगाड गिया प्रतियोगिता मतलब कॉंपरिटिशन और जुगाड यानि प्रबंध सवाल यह था कि इस रेप्रिजेटर को खरीबने के क्या साथ लाग है एक एप्रिल को हल निकालना था, हल याने दिधर्ड, जिस प्रतियोगेता का उप्तर कम्पनी के मुखरबन याने सील लिफापे में मेल खा जाएगा, उसे एक रेप्रिलेटर मुख्त इनाम दिया जाए, भारत में धूम मज गई, लेख़ कहते हैं, मेरे विचार से इतने उत्तर अवश्य पहुच्य होंगे, कि उनकी रद्दी बेचकर एक रेप्रिलेटर के दाम दो वसुल हो जाएंगे, लोटरे खुलने वाले ती इन से पहिली वाली रात थी, यानी एक एप्रिल को रिजन लिकनने वाला था, और उसके पहिले की यह रात थी, हम सब बाहर चट पर लेटे थे, हेमन ने कहा, पिता जी, हम रेप्रिजरेटर रखेंगे कहा पर, मतलब हेमन को पिता जी पर विश्वास था, कि इनाम तो हम ही जितेंगे, तो रेप्रिजरेटर कहा रखेंगे, यह सवाल उसके मन में आया, लेखव के पत्नी ने उत्तर दिया, क्यों रसोयू में जगव कर लेंगे, लेखव की पत्नी फिर से बोली, क्यों जी, तुमने विजली कमपनी में दरख्वास तो दे दी है न, घरेलू पावर चाहिए उसके लिए, घरेलू पावर याने विजली, लेखव मुस्कराकर बोले, तुम तो खयाली पुलाव पका रहे हो, मतलग तुम इतने कलपना में खोगे कि, मानो किसी ने तुम्हे टेलीपोन पर खबर कर दी हो, हमारे टेलीपोन तो तुम ही हो, पत्नी ने मसका लगाया, इतने अच्छे लेखव के होते हुए, कौन अच्छा जी, अब हमसे उढ़ने लगे, याने सच छुपाने लगे, उस दिन खुद कर रहे थे कि कमपनी के पास लिखा लिखाया कुछ भी नई रहे, जिसका उत्तर सबसे अच्छा होगा, उसे कमपनी इनाम देगी, रेप्रिजरेटर का विध्यापन हो जाएगा, और ल अच्छ से बचेंगे, अमिता बोली, अमिता ताली पिटकर बोली, पिता जी में रोज आइसक्रीम खाऊंगी, हेमन ने कहा, में बर्ब के क्यूब चुसूंगा, तभी बगल की छट से आवाज आई, यह आइसक्रीम रोज रोज कोन बना रहा है, क्या अमिता के पिता जी र नया रेफिजेटर आने वाला है, अमिता भी खिल खिलाई, उसमें रोजाना आइसक्रीम जमाया करेंगे, ताउज ने कहा, क्या लोटरी वाले की बात कर रहे हो तुम, वह तो मेरे नाम आ रहा है, वहर रेफिजेटर तो मेरे नाम आ रहा है, लेखव ने नम्रस्वर से तुमारे उत्तर से अच्छा है, इसलिए रेफिजेरेटर मिलेगा तो स्रिप मुझे, थेर बच्चों, आइसक्रीम तो तुम्हें खिलानी ही पड़ेगी, इस बात को लेकर बच्चे थोड़े मायूस हो गए